कमाल है नाटक शुरू करने का टाइम हो गया और नटी का कहीं अता पता नहीं है अब मैं करूं तो क्या करूं उफ्फो ये पता नहीं कहां चली जाती है ये तुम्हारे आने का समय है कितनी देर से बच्चे बैठें इंतिजार कर रहे नाटक का कहा रह गई थी तुम मैं बाजार से राखी खरीदने गई थी ये देखो कितने सुन्दर राखी लाई हूं मैं पूरे दस रुपाई की है आप रे दस रुपाई की राखी तो क्या मैं सस्ती राखी बांती मैं ये नहीं कह रहा हूं लेकिन कोई सस्ती राखी भी तो ला सकती थी चाचा हमें नाटक दिखाने से पहले एक बात तो बताइए हाँ हाँ पूठो बेटा यह राखी का तोहार मनाते क्यूँ है बेटा राखी भाई बहनों के प्रेम का तेवार है यह तेवार सावन की पूर्णिमा के दिन मनाया जाता है इस दिन सबी बहने अपने भाईयों को राखी इसलिए बांधती है ताकि वे उनकी रक्षा करें चाचा क्या बेहने ही भाईयों को राखियां बांधती है नहीं बेटा राखी का धागा प्यार का बंधन है जिस व्यक्ति के ये धागा बंद जाता है, वो हमेशा के लिए प्यार के बंधन में बंद जाता है इस दिन ब्राम्मर भी लोगों को राखी बांध कर उनके जीवन की मंगल कामना करते हैं अच्छा, तो अब तुम समझ गहना राखी का महत्व? हाँ, अब हमें नाटक दिखाईए ठीक है, तो चलो अब नाटक शुरू करते हैं एक गाओं के बीच में बच्चों एक खेत था, बहुत बड़ा उसी खेत में धेरो चुहे बिल बना कर रहते थे खेत के किनारे पर मुन मुन चुया रहती थी मा बाप की अकेली थी वो नहीं था उसका कोई भाई नाहीं कोई बहना थी राखी का दिन जब भी आता, सारे चुहे घूमा करते घूम घूम के वे चुहे चुयों से राखी बनवाते लेकिन मुन मुन चुया बच्चो रहती थी उदाख नहीं था उसका कोई भाई जिसको वो बादे राखी और बना ले अपना भाई इस साल भी राखी के दिन सारे चुहे घूम रहे थे सब के हाथों में राखी थी सभी कुशी से जूम रहे थे पर मुन मुन चुया बैठी थी एक राखी का धागा लेकर सोच रही थी क्या सोच रही थी सोच रही थी हाँ कोई तो राखी बनवाले और बन जाए उसका भाई चुहे भाई चुहे भाई मैं अकेली चुहे भाई नहीं है मेरा कोई भाई जिसको बानभूरा की भाई मुझसे राखी बनवा करके क्या तुम बनोगे मेरे भाई भूली मत बन मुन मुन चुहिया मैंने बनवाई हैं इतनी सुन्दर सुन्दर राखी फिर मैं कैसे बनवालू तुझसे ये धागे वाली राखी मुझसे राखी बनवा करके क्या तुम बनोगे मेरे भाई मुन मुन राणी मुन मुन राणी तुम चुहिया हो मैं कुपता हूं कैसे बन तुम्हारा भाई किसी चुहे को बना लो भाई कुसी से राखी बनवा लो भाई मटरू भाई मटरू भाई मैं अकेली मटरू भाई नहीं है मेरा कोई भाई मुसे राखी बनवा करके क्या तुम बनोगे मेरे भाई तु है इतनी छोटी चुहिया मैं हूं गोरा तगड़ा बचड़ा क्यों बनू मैं तेरा भाई बिल्ले को ही बना लो भाई मुन मुन रानी मुन मुन रानी तो बैठी हो यहां अकेले मुझे सुनाओ अपनी कहानी बिल्ले भाई बिल्ले भाई मैं अकेली बिल्ले भाई नहीं है मेरा कोई भाई जिसको राखी बान्धू भाई मुझसे राखी बंधवा करके क्या तुम बनोगे मेरे भाई मुन मुन रानी मुन मुन रानी मैं भी तो मा बाप का केला नहीं है मेरी कोई बहना खुशियाँ चारी मुझे मिलेंगी जो तुम बनोगे मेरी बहना जल्दी बान्धो मुझको राखी देर करो ना मेरी बहना मेरे प्यारे बिलने भाईया मेरे प्यारे बिलने भाईया मेरे पास है पतला धागा नहीं है कोई महंगी राखी मुन मुन रानी मुन मुन रानी मेरी प्यारी मुन मुन रानी ये धागा ही प्यार तुम्हारा मुझे बांध दो ये ही धागा जो सुख ये धागा देगा महंगी राखी में वो न मिलेगा बैठो मेरे प्यारे भाई रूली चंदल अभी मेलाई अब मेरी समझ में आ गया कि राखी भाई बहन के प्यार का तेवार है इसमें अमीरी, गरीबी या जातिपादी का कोई बंधन नहीं होता है और एक पतले धागे का जो महत है वो बड़ी बड़ी महंगी राख्यों का नहीं है हाँ, अब तुमने ठीक बात कही है उम्मीद है कि हमारे दर्शक बच्चों को भी ये बात समझ में आ गई होगी अच्छा, अब चलो, घर चले काफी देर हो गई है राख्यों की तयारी भी तो करनी है हाँ, हाँ, अच्छा अब तुम भी कर जाओ बेटा है तुम्हें भी तो राख्यों की तयारी करनी होगी ना हाँ, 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 हाँ